हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल आज के इस वीडियो में बात करेंगे MCAT20 सूपर सिरीज 2020 के थर्ड मैच के बारे में जो वेस्टन वारियर्स और नॉर्देन स्ट्राइकर्स के बीच है फ्रेंड्स और इस मैच को आप 23rd सेप्टेंबर की सुभा 9 बजे से देख सकते हैं फैन कोड एप में भारतिय समय नुसार और ये मैच किनारा एकाडमी ओवल में होगा फ्रेंड्स पिच की बात की जाए तो पिच बैटिंग को सपूर्ट करने वाली है फर्स इनिंग का एवरेज स्कोर 140 प्लस देख सकते हैं वेदर की बात की जाए तो लाइट ट्रेंड होने के चांसे हैं टेंपरेचर 30 डिगरी सेलसियस रहने वाली है तो फ्रेंड्स अगर आप इस मैच की और IPL के सारे मैचेस की एक्यूरेट मैच प्रेडिक्सन सेसन और विकेट कॉल जाते हैं तो स्क्रीन पे मैच प्रेडिक्सन का वाटसैप नमबर सो हो रहा है फ्रेंड्स इनसे जाके आप रिपोर्ट ले लें और ये नमबर आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्सन बॉक्स और फर्स्ट कमेंट में भी बिन क्या हुआ मिल जाएगा फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स वेस्टन वारियर इस लीग में एक बार मैच खेल चुकी है जो कि इस लीग का फर्स्ट मैच था और वो मैच साओधन हिटर के साथ था फ्रेंड्स और उस मैच में वेस्टन वारियर की हार हुई थी 19 रंस से वहीं अगर नॉर्दन स्ट्राइकर की बात की जाए फ्रेंट्स तो वो भी इस लीग में एक बार मैच खेल चुकी है जो कि इस लीग का सेकेंड मैच था और उस मैच में उसकी जीत हुई थी 8 विकेट से अब अगर दोनों टीम्स के प्लेयर्स पर नजर डाला जाए फ्रेंट्स तो वेस्टन वारियर से एफ नाजीर ए युसुफ एस मलिक काफी अच्छे बैट्समैन हैं और अगर बालर की बात की जाए फ्रेंट्स तो ए रसीद अहद और आर हैदर काफी अच्छे बालर हैं अब अगर न पी सिंग और एस सुरेंदर काफी अच्छे बालर हैं अब अगर दोनों टीम्स को कंपेर किया जाए फ्रेंट्स तो कल के इस थर्ड मैच में नौर्धन स्ट्राइकर्स के जितने के चांसेस मेरे अनुसार जादा हैं आपकी क्या थिंकिंग है फ्रेंट्स इस मैच को लेकर आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और अगर आप आई पिल के सारे मैचस का एक्यूरेट मैच प्रेडिक्शन सेसन और विकेट कॉल चाहते हैं तो स्क्रीन पे मैच प्रेडिक्शन का वाट्साप नंबर सो कर रहा है फ्रेंट्स इनसे जाके आप रिपोक ले लें काम इनका काफी अच्छा है बैक टू बैक टॉस मैं सेसन सब कुछ पास है तो इनसे आप रिपोक ले लें उमीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दे ताकि मेरी आने वाले वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके वीडियो को अन तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद